हेलो आर्ट लवर, कैसे हैं आप लोग? तो जब भी हमें कुछ रेसिपी बनाना हो तो रेसिपी बनाने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? वो है उसके इंग्रेडिएंट का होना। क्योंकि जब तक हमारे पास इंग्रेडिएंट नहीं है तो हम किसी भी तरह का रेसिपी बना ही नहीं सकते। उसी तरह जब भी हम कुछ ड्राइंग बनाने की बात करते हैं, किसी तरह का कोई ड्राइंग या पेंटिंग बनाना हो, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? उसके एलिमेंट, उसके फंडामेंटल को समझना। जब तक हम उसके एलिमेंट फंडामेंटल को नहीं समझेंगे, उसके बेस को नहीं समझेंगे, तब तक हमें कोई भी ड्राइंग बनाने में या पेंटिंग बनाने में डिफ़िकल्टी आ सकता है। तो वही मैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों के साथ आज शेयर करने वाला हूँ। जो मैं आज शेयर करने वाला हूँ वो पूरा सेट में कवर करने की कोशिश करूँगा, जिसमें मैं बेसिक से लेकर के एक टॉप लेवल का जो पेंटिंग होता है उसको किस तरह से वहाँ तक पहुँचाए, वो सारा चीज़ मैं आज इस वीडियो में डालने वाला हूँ, जिसको मैं बोल सकता हूँ पिरामिड्स ऑफ आर्ट। ओके, कि कैसे हम एक जो ड्राइंग है उसके बेस को टॉप लेवल या फाइनल टच तक लेके जाएं, वो सारा चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, वो भी एक वीडियो में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर चैनल पर नए हैं तो do the subscribe button and press the bell icon without any wasting time. So let's get start the video. और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट भी जरूर कीजिएगा, ताकि बहुत सारे जो एस्पायरिंग आर्टिस्ट है उस तक हमारा वीडियो पहुंच सके और उनको भी इसका कुछ हेल्प मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पास मैं पिरामिड्स तैयार कर लिया हूँ और इसको मैं स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊँगा कि फर्स्ट स्टेप आप कैसे स्टार्ट करेंगे और इसको क्लोज कैसे करेंगे। ओके, तो पहला जो स्टेप्स है हमारा वो है जेस्चर प्लस प्रोपोर्शन। ओके, कि जेस्चर क्या चीज़ होता है और प्रोपोर्शन क्या चीज़ होता है। हालांकि हम इसका प्रैक्टिस कर चुके हैं, फिर भी हम देखते हैं कि इसको किस तरह से हम लोग जज करते हैं। ओके, तो मैं एक एग्जांपल भी लूँगा जिसके थ्रू मैं आपको समझाऊंगा। तो यहाँ पास मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, जो मैं खुद का अपना एक रेफरेंस फ़ोटो लिया हूँ, जिसको मैं देखूँगा कि उसका एंगल क्या है। ओके, क्योंकि जब तक हमें एंगल पता नहीं होगा, उसका जेस्चर पता नहीं होगा, तब तक हम किसी भी ड्राइंग को परफेक्टली बना ही नहीं सकते। हो सकता है कि जैसे ये जो हमारा रेफरेंस फ़ोटो है वो थोड़ा सा साइड एरिया है, थोड़ा सा टेढ़ा है। ओके, अगर हम हमें उसके जेस्चर के बारे में पता नहीं होगा तो हो सकता है कि उसका जो हम ड्राइंग बना रहे हैं वो हो सकता है सीधा बन जाए, उस तरह से जो कर्व एरिया है वो चीज़ ऐड नहीं हो पाएगा। इसीलिए हमें जेस्चर के बारे में जानना पहला ज़रूरी है और जेस्चर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी तरह का ड्राइंग बनाने के लिए। और इसे आप भी कहीं फ़ोटो क्लिक करके या कहीं से आप फ़ोटो निकाल करके प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिससे आपका जो जेस्चर है वो इम्प्रूवमेंट हो। ओके, तो ये हमारा हो गया जेस्चर। अब हम लोग देखते हैं प्रोपोर्शन जजमेंट क्या चीज़ होता है। ओके, तो प्रोपोर्शन जजमेंट के लिए भी मैं यही फ़ोटो लूँगा और इसी फ़ोटो से देखूँगा कि प्रोपोर्शन जजमेंट को किस तरह से किया जाता है, किस तरह से किसी भी ड्राइंग को परफेक्टली जज किया जाता है। ओके, तो अब देखने वाले हैं हम लोग प्रोपोर्शन जजमेंट।
तो जब भी हम कोई प्रोपोर्शन जजमेंट करते हैं, किसी भी तरह का ड्राइंग को बनाते हैं रेफरेंस फ़ोटो से देख करके, तो हमारा जो मेन काम उसमें रहता है वो रहता है कि रेफरेंस फ़ोटो को, मान के चलिए हमें ए फोर साइज़ का एक Paper मिलता है, तो हम उस रेफरेंस फ़ोटो को उस ए फोर साइज़ में किस तरह से एडजस्ट करें, सही जगह पे हर चीज़ कैसे मेंशन करें, वो सारा चीज़ प्रोपोर्शन जजमेंट कहलाता है। तो प्रोपोर्शन जजमेंट इसीलिए करना ज़रूरी है ताकि हम परफेक्टली कोई भी ड्राइंग को अपने ए फोर साइज़ या ए थ्री Paper में परफेक्टली डाल सकें। तो इसमें नॉर्मल आप कर्व लाइन का यूज करके जो आपका प्रोपोर्शन जजमेंट कर सकते हैं और इसमें कोई डिटेलिंग देने का ज़रूरत नहीं है स्टार्टिंग में, आप इसमें सिर्फ लाइन, कर्व या सर्कल दे करके एक प्रोपोर्शन जजमेंट कर सकते हैं। उसके बाद जो इसके डिटेलिंग वगैरह है उसमें ऐड कर सकते हैं और जितना ज़्यादा आप डिटेलिंग देंगे, जितना ज़्यादा टाइम देंगे इसको, आपका वो रेफरेंस फ़ोटो के थ्रू वो मिलने लगेगा। ओके, तो यहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे कि मैं नॉर्मल कर्व या लाइन का यूज करके प्रोपोर्शन जजमेंट कर रहा हूँ इस रेफरेंस फ़ोटो को देख करके। तो आप भी इस तरह से प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिससे आपका प्रोपोर्शन जजमेंट इम्प्रूव होगा और आप किसी भी तरह का ड्राइंग को परफेक्टली जज कर पाएंगे। और ये बहुत बेसिक चीज़ है और इस चीज़ को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप, अ, प्रोफेशनली आर्ट में ग्रो करना चाहते हैं तो। और यहाँ पास जो हमारा मेन काम होता है वो प्रोपोर्शन जजमेंट करना होता है, ना कि डिटेलिंग देखना। तो यहाँ पास हमारा लगभग लगभग प्रोपोर्शन जजमेंट हो चुका है कि उसका एंगल क्या है, वो सारा चीज़ हम लोग देख चुके हैं। तो इसको एक सिंपल एग्जांपल के साथ भी देखते हैं कि मैं बिहाइंड द सीन भी कुछ प्रैक्टिस करता हूँ जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। ये पिक्चर, इस पिक्चर में भी मैं प्रोपोर्शन जजमेंट किया हूँ, देख सकते हैं इसमें कोई आई नोज़ ऐड नहीं किया हूँ, नॉर्मल प्रोपोर्शन जजमेंट कर करके ये ड्राइंग बनाया हूँ। तो इस तरह से आप भी बहुत सारा रेफरेंस फ़ोटो ले सकते हैं, उससे प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिससे जो आपका प्रोपोर्शन जजमेंट है वो इम्प्रूव होगा। ओके, अब जो इसका हमारा दूसरा पॉइंट है वो है स्ट्रक्चर एंड पर्सपेक्टिव। ओके, कि स्ट्रक्चर क्या चीज़ है। तो स्ट्रक्चर जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि किसी भी तरह का हम ड्राइंग को बना रहे हैं तो उसका स्ट्रक्चर क्या है। लाइक मैं एक ट्रक का पिक्चर बनाया हूँ तो उसका स्ट्रक्चर कैसा है वो सारा चीज़ मेजर करना, वो चीज़ जानना, वो सारा स्ट्रक्चर के अंदर आ जाता है। और पर्सपेक्टिव का मतलब हो गया कि, अ, किसी भी, जैसे कि मैं ट्रक बनाया हूँ, ट्रक का लंबाई क्या है, चौड़ाई क्या है, उसका विड्थ कितना, हाइट कितना, वो सारा चीज़ पता करना, वो हमारा पर्सपेक्टिव के अंदर आ जाता है। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी तरह का ड्राइंग को मेज़र करने के लिए, परफेक्टली ड्रॉ करने के लिए। तो पिरामिड्स ऑफ आर्ट में हमारा जो तीसरा पॉइंट है वो है कंपोजिशन। कंपोजिशन का मतलब हो गया, हिंदी में बोल सकते हैं संयोजन, कि हमारे उठने बैठने खाने या कोई भी हम एक्टिविटी कर रहे हैं उसमें कंपोजिशन है, उसमें संयोजन है। लाइक यहाँ पर जो भी मैं ड्राइंग बनाया हूँ वो एग्जैक्टली उसके जैसे दिख रहा है या नहीं दिख रहा, वो सारा चीज़ कंपोजिशन के अंदर आ जाता है। तो कंपोजिशन का मतलब ये हुआ कि आपको कोई चीज़ या ड्राइंग बनाने को मिला तो आप उसके जैसे एग्जैक्टली बना पा रहे हो कि नहीं।
पिरामिड्स ऑफ आर्ट में हमारा जो चौथा पॉइंट है वो है कलर प्लस शेडिंग। ओके, कि हम जब भी कलरिंग कर रहे हैं या शेडिंग कर रहे हैं तो अगर हम मान के चलिए कलर वाला ड्राइंग कर रहे हैं तो उसमें वार्म कलर कूल कलर के बारे में जानना ज़रूरी है। और ब्लैक एंड वाइट अगर शेडिंग कर रहे हैं तो उसके लिए हमें उसके लिए डार्क लाइट एरिया के बारे में जानना ज़रूरी है, उसके शैडो के बारे में जानना ज़रूरी है, प्लस लाइटिंग के बारे में समझना ज़रूरी है। तब जा कर के हम उसमें सही शेडिंग कर पाएंगे और उसको एग्जैक्टली रेफरेंस फ़ोटो से मिला पाएंगे और एक अच्छा लुक्स दे पाएंगे। तो पिरामिड्स ऑफ आर्ट में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो सबसे लास्ट स्टेप जो है वो है हमारा डिटेलिंग प्लस टेक्निक्स। कि जब भी आप कुछ ड्राइंग बना रहे हैं तो आप उसमें कौन से टेक्निक यूज कर रहे हैं, उसमें कितना ज़्यादा डिटेलिंग ऐड कर रहे हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा आप डिटेलिंग देंगे उतना ज़्यादा आपका जो ड्राइंग है या जो भी आप पेंटिंग बना रहे हैं वो निखर करके आएगा। तो ये सबसे मेन चीज़ है, आप किसी भी तरह का ड्राइंग को एक रियलिस्टिक लुक दे सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं मैं ट्राइपॉड प्लस कैमरा जो ड्राइंग बनाया हूँ उसमें light and dark area add किया हूँ, प्लस उसमें कुछ डिटेलिंग भी ऐड किया हूँ, लाइक लाइन दिया हूँ, प्लस उसमें जो डिटेलिंग थोड़ा बहुत है वो सारा चीज़ मैं ऐड किया हूँ ताकि वो एक रियलिस्टिक लुक दे। तो जितना ज़्यादा आप डिटेलिंग ऐड करेंगे उतना ज़्यादा आपका जो ड्राइंग है वो निखर करके आने वाला है। प्लस टेक्निक उसमें ऐड ऐड कीजिए ताकि आपका ड्राइंग है वो निखर करके आए। आई होप कि आपको ये सारा पॉइंट समझ में आया होगा, क्योंकि ये gesture, proportion, structure plus perspective का हम लोग पहले ही प्रैक्टिस कर चुके हैं। अब जो आता है कंपोजिशन या कलरिंग, शेडिंग या डिटेलिंग प्लस टेक्निक्स का, वो सारा प्रैक्टिस हम लोग आगे करने वाले हैं। तो अगर आप आर्ट को सीरियसली सीखना चाहते हैं तो कमेंट में यस लिख के ज़रूर भेजिएगा ताकि मैं समझ सकूं कि आप आर्ट में सीरियस है कि नहीं है। ओके, तो यहाँ पास हम लोग जेस्चर, प्रोपोर्शन प्लस स्ट्रक्चर और पर्सपेक्टिव के बारे में जान चुके हैं कि ये सब क्या चीज़ होता है और इस चीज़ को प्रैक्टिस कैसे करें। ओके, तो अब हम लोग आगे बात करने वाले हैं कि कंपोजिशन क्या होता है, कलर प्लस शेडिंग के बारे में डिटेलिंग में समझने वाले हैं, प्लस डिटेलिंग और टेक्निक्स के बारे में समझने वाले हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी ड्राइंग को hyperrealistic देने के लिए। ओके, तो ये सब चीज़ में मैं बहुत ही डिटेल में वर्क करूँगा। तो, तो चलिए यहाँ पर वीडियो को क्लोज़ करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।